B.A. थर्ड ईयर की कक्षा में आप सबका स्वागत है। अभी तक हमने गीता का दूसरे, तीसरे, चौथे अध्याय का अध्ययन किया है, जो दर्शन से संबंधित पुस्तक है। इसमें व्यक्ति का किस प्रकार से व्यवहार करना चाहिए, विपरीत परिस्थितियों में भी मानसिक संतुलन किस प्रकार बनाए रखना चाहिए, तथा जीवन में किन बातों को महत्व देना चाहिए, किन सिद्धांतों की रक्षा के लिए प्रस्तुत रहना चाहिए, इत्यादि जीवन से संबंधित अनेक प्रकार की जो समस्याएँ हैं, जो कठिनाइयाँ आती हैं, उनका समाधान हमें गीता में मिलता है, जो हमारी बुद्धि को परिपक्व करती है और जीवन जीने का सही ढंग सिखाती है। इसके साथ ही हमने विदुर नीति का अध्ययन किया, जिसमें राजा का क्या कर्तव्य होना चाहिए, उसका व्यवहार कैसा होना चाहिए, उन बातों का हमने वहाँ पर अध्ययन किया। ये दोनों ही ग्रंथ गीता और विदुर नीति महाभारत से संबंधित हैं, व्यास द्वारा रचित हैं। उसमें हमने नैतिकता से संबंधित अनेक प्रकार के जो हमारे जीवन दर्शन से संबंधित सिद्धांत हैं, जो बातें हैं, उनका अध्ययन किया। रघुवंश महाकाव्य आप सबको पता है, महाकवि कालिदास के द्वारा विरचित है। कालिदास की शैली से आप सब परिचित हैं। इस महाकाव्य के प्रथम सर्ग का अध्ययन प्रथम वर्ष में आपने कर रखा है B.A. फर्स्ट ईयर में, अतः उस शैली से ही परिचित है। और कालिदास सेकेंड ईयर में आपने उनके अभिज्ञान शाकुंतलम को पढ़ा। अब पुनः थर्ड ईयर में रघुवंश के छठे सर्ग को पढ़ना है। इसमें इंदुमती स्वयंवर, जो आज का स्वयंवर है, पूरे सर्ग में उसका वर्णन है कि राजा किस प्रकार से सुशोभित हो रहे हैं, अज किस प्रकार से आते हैं, इंदुमती को आते हुए किस प्रकार से देखते हैं, राजाओं की क्या मना स्थिति है अन्य राजाओं की, किस प्रकार से इंदुमती अज को वर्ण करती है, वो पूरा बड़ा ही सुंदर चित्रण हमें इसके अंदर मिलता है। अब अधिक समय ना लेते हुए, क्योंकि इस कथा से भी आप परिचित हैं, फर्स्ट ईयर में आपको विस्तार से बताया हुआ है, इससे संबंधित नोट्स भी डाले हैं, तो अब हम सीधे सीधे टेक्स्ट पर आ जाते हैं। कालिदास की शैली आपको पता है, कि वो प्रसाद शैली में लिखते हैं, प्रसाद कर जो सरलता से समझ में आ जाए। इसमें उपजाति छंद का प्रयोग मिलता है। इनसे अब हम पहले श्लोक पढ़ते हैं, उसके बाद उसके साथ साथ इसका जो वैशिष्ट्य है उसको भी हम देखते चलेंगे। सा तत्र मंचेषु मनोज्ञ वेशान सिंहासनस्थान उपचारवत्सु वैमानिकानां मरुतम मरुताम अपश्यत आकृष्टलीलान नरलोकपालान। सा तत्र मंचेषु मनोज्ञवेशान सिंहासनस्थान उपचारवत्सु वैमानिकानां मरुताम अपश्यत आकृष्टलीलान नरलोकपालान। आपको पता है जब हम किसी भी श्लोक को दो बार तीन बार पढ़ते हैं तो धीरे धीरे हमारे समझ में आने लगता है कि इसमें कितने पद किस विभक्ति में है, किस वचन में है, और इस तरह से हम अर्थ निकालने में समर्थ हो जाते हैं। अब जैसे सबसे पहले इसका प्रारंभ ही हो रहा है सा से, सा से प्रारंभ हो रहा है सा, और क्रिया क्या है? सा यानी कर्ता, उसने क्या करा? अपश्यत देखा। अब इसके बीच में हमारा पूरा का पूरा हमारा जो विषय है, जो कथ्य है, वो आ जाता है सा उसने। तत्र उपचार वत्सु, तत्र यानी जो स्वयंवर सभा है वहाँ पर, जहाँ पे स्वयंवर का स्थान है, उपचार वत्सु दोनों किसमें आ गए? तत्र को हम सप्तमी के अर्थ में वहाँ अधिष्ठान के अर्थ में प्रयोग करते हैं। उपचार वत्सु उपचार से युक्त, उपचार यानी जहाँ पे विभिन्न प्रकार के उपकरण विद्यमान है या जिसको सज्जित कर रखा है, ऐसे उपकरणों से सुशोभित। क्या आ गया? मंचेषु, मंच पर। ये भी क्या हो गया? सप्तमी का बहुवचन हो गया। उपचारवत्सु मंचेषु, उपचार युक्त यानी उपकरणों से युक्त मंचों पर क्या है? सिंहासन स्थान, सिंहासन स्थान, सिंहासन पर बैठे हुए। अभी क्या हो गया? सिंहासन स्थान, बालकान आपको पता है, तो क्या होगा? सिंहासन पर स्थित, द्वितीय का बहुवचन हो गया, पुल्लिंग है, ये स्पष्ट हो गया। सिंहासन स्थान मरुताम मनोज्ञ वेशान, मनोज्ञ वेशान अर्थात सुंदर वेशभूषा धारण करने वाले, मन को जो अच्छी लगे मनोज्ञ वेशान, ऐसी वेशभूषा को धारण करने वाले अर्थात सुंदर वस्त्र धारण करने वाले।
वैमानिकानाम वैमानिकानाम विमानों में बैठे हुए, वैमानिक जो विमानों में बैठे हुए हैं, विमान से संबंधित। मरुता, मरुत यहाँ पर देवताओं के लिए आया है, मरुत का अर्थ वायु पवन भी होता है, लेकिन अमरकोश में इसका एक अर्थ अमर भी किया गया है। तो यहाँ पर ये देवता के अर्थ में आया है मरुत, मरुदगण अर्थात दैवतगण जो हैं, तो उन देवताओं के समान आकृष्ट लीलान, आकृष्ट लीला अर्थात दूसरों को आकर्षित करने वाली लीलाओं को करने वाले, आकृष्ट लीलाम आकर्षित या आकर्षक लीलाओं वाले, इस प्रकार से भी इसका अर्थ कर सकते हैं। आकर्षक लीलाओं वाले, आकृष्ट करने वाली लीलाओं को करने वाले। कौन है ये? नरलोकपालान। नरलोकपालान अर्थात नर यानी मनुष्यों का, नरलोक का पालन करने वाले लोग, नरलोक को पाल पोषण करने वाले ऐसे राजाओं को अपश्यत देखा। अब अर्थ सीधा सा स्पष्ट हो गया। सा अपश्यत, उसने देखा। सा किसके लिए आया? अज के लिए आया। रघुवंश में जो रघुपुत्र अज हैं वो भी उस स्वयंवर के लिए आमंत्रित हैं, राजा रघु के पुत्र हैं। वो वहाँ पर पहुँचते हैं और जब पहुँचते हैं तो देखा वहाँ पर पहले से ही अन्य राजा जो सभा में निमंत्रित थे, स्वयंवर के लिए निमंत्रित थे, वो पहले से ही वहाँ विद्यमान थे। कैसे लग रहे थे? वो लोगों को आकर्षित करने के लिए लीला अर्थात अपने लीला के द्वारा आकर्षित कर रहे थे। कैसे लग रहे थे? वैमानिका नाम मरुताम, विमान में स्थित देवताओं के समान, यानी वो जो सिंहासनों पर बैठे हुए थे, ऐसा लग रहा था कि वो सभी जो वहाँ पर राजा हैं वो अपने अपने विमानों में बैठे हुए हैं। तो तेषाम वैमानिका नाम विमानी चरंती, यहाँ पे वैमानिक का अर्थ क्या होता है? विमानों में बैठे हुए। वे इसका देवा, उन देवताओं को आकृष्ट अर्थात आकर्षित करने वाले, किससे? अपनी लीलाओं से। तो आकृष्ट लीलाम तो दूसरों को आकर्षित करने के लिए लीलाओं को करने वाले राजाओं को देखा। स्पष्ट हो गया कहाँ बैठे हैं? मंच पर बैठे हैं। कैसे मंच पर बैठे हैं? उपचार वत्सु, जो विविध उपकरणों से युक्त हैं। तो उसने वहाँ उपचार से युक्त मंचों पर सिंहासन स्थान, सिंहासन में बैठे हुए, जिन्होंने बड़ी ही सुंदर वेशभूषा धारण कर रखी है, अपनी लीलाओं से दूसरों को आकर्षित कर रहे हैं, अर्थात अपने क्रियाकलापों से, अपने व्यवहार से, आचरण से दूसरों को आकर्षित करने वाले हैं, ऐसे राजाओं को देखा। उनको देखकर उसे ऐसा प्रतीत हुआ कि मानो वहाँ अपने अपने विमानों में देवगण बैठे हुए हैं। तो यहाँ पर जो रघु अज का देखना है वो इस प्रकार से है कि जो अन्य देवता वहाँ है वो कोई कम नहीं है, उससे कमतर नहीं है। एक तो जहाँ स्वयंवर में वो उपस्थित है तो वो जो अन्य राजा उस स्वयंवर सभा में आए हैं वो भी उसके समान ही हैं। तो इसलिए वहाँ पर ये आपको स्पष्ट है कि जो अन्य राजा आए हैं वो भी मान सम्मान से युक्त हैं, आकर्षक हैं, सौंदर्य से परिपूर्ण है और उनका जो स्थान है वो भी समाज में उच्च स्थान पर वो अधिष्ठित हैं। तो उनका जो प्रतिस्पर्धा है, यहाँ पे प्रतिस्पर्धा की बात होगी या जो अज के मन में इंदुमती के प्रति जो आशा है वो उसके अंदर वो देखता है कि वहाँ पर जो भी विद्यमान है इंदुमती उन सभी को पसंद आ सकती है या वो उनको पसंद कर सकती है। तो इस प्रकार से उसको अपने ही समान वहाँ पर राजा दिखाई पड़े। तो आकृष्ट लीला, आकृष्ट लीलान यहाँ पे आया है कि अपनी लीलाओं से आकर्षित करने वाले। आपको स्पष्ट हो गया है कि यहाँ पर उपेंद्र वज्रा छंद है। महाकाव्य का नियम आपको पता है, यहाँ पर भी उस नियम का हमें निर्वहन देखने को मिलेगा। रते गृहीताननुनयेन कामं प्रत्यर्पित स्वांगम इवेश्वरेण काकुत्सम आलोकयितां नृपाणां मनो बभूव इंदुमती निराशम। अब यहाँ पे वो कह रहे हैं कि रते गृहीता अनुनयन कामम, रते अर्थात जो रति है, रति कहते हैं कामदेव की पत्नी का नाम रति है। रति का एक अर्थ होता है प्रेम, काम का अर्थ होता है इच्छा, तो जहाँ इच्छा के साथ प्रेम संयुक्त हो जाता है। तो रते अर्थात रति, कामदेव की पत्नी रति के द्वारा गृहीत अनुनयन अर्थात उसको अनुनय को स्वीकार करके ईश्वरेण, ईश्वरेण महादेवेन भगवान शंकर के द्वारा प्रत्यर्पित कामम, मानो उसको काम प्रत्यर्पित स्वांगम अर्थात कामम, जिसने कामदेव को स्वयं उसके शरीर को उसका शरीर प्रदान कर दिया गया हो, ऐसे काकुत्सम आलोकयताम नृपाणाम मनो बभूव इंदुमतीम निराशम। कि काकुत्सम आलोकयताम, काकुत्स इक्ष्वाकु वंश में उत्पन्न होने वाले उस अज को देखकर नृपाणाम मनो, राजाओं के मन में इंदुमती निराशम बभूव, इंदुमती को प्राप्त करने संबंधी जो उनकी आशा थी वो निराशा में परिणत हो गई। अर्थात पहले क्या कहा कि अज ने वहाँ बैठे हुए राजाओं को वैसे ही देखा जैसे मानो देवता अपने अपने विमानों में बैठे हुए हैं, जिससे उन राजाओं के महत्व का कि वो किस प्रकार से उनका महत्व है, वो उनकी अपनी एक स्थान है, उसको यहाँ पे संकेत किया है। लेकिन उन राजाओं ने जब अज को देखा तो उनके मन में जो इंदुमती को प्राप्त करने की आशा थी वो मुरझा गई, वो निराश हो गए। क्यों हो गए निराश? क्योंकि उनको ऐसा लगा कि काम दहन के पश्चात रति के ने जो विलाप किया, उसके विलाप से द्रवित होकर भगवान शंकर ने उसको, कामदेव को उसका मानव शरीर अज के रूप में वापस कर दिया है। और ऐसे वो काम की मूर्ति महाराज अज को देख करके उन राजाओं के मन में निराशा उत्पन्न हो गई, अर्थात उनको लगा कि अब इंदुमती उनका वरण नहीं करेगी। तो रते गृहीत अनुनयन कामम, रति के द्वारा गृहीत अनुनयन, रति के अर्थात कामदेव पत्नी काम की पत्नी रति के द्वारा किए गए विलाप को, उसकी अनुनय विनय को गृहीत अनुनयन, उसकी अनुनय विनय को स्वीकार करके ईश्वर के द्वारा मानो प्रत्यर्पित कामदेव, कामदेव को मानो स्व अंगम, स्वांगम अपने अंग को ही मानो उसको साक्षात शरीर को ही रज के रूप में प्रत्यर्पित वापस कर दिया है। ऐसे उस काकुत्सम, काकुत्सम इक्ष्वाकु वंश में उत्पन्न होने वाले या उसमें स्थित अज को देखते हुए राजाओं के मन में निराशा उत्पन्न हो गई। तो यहाँ पर जब हम आकलन करते हैं तो स्वयं की स्थिति का भी कर लेते हैं कि वो जिस उद्देश्य से यहाँ आए हैं उसमें उन्हें सफलता मिलेगी अथवा नहीं मिलेगी। तो यहाँ पर जो है भी, यहाँ पर भी उपजाति छंद है, जिसका हमने पढ़ा है कि जो महाकाव्य का लक्षण है उसमें ये भी है कि पूरा सर्ग एक ही छंद में लिखा जाता है और एक ही छंद में लिखने के कारण सर्गांत में छंद परिवर्तन हो जाता है। एक ही छंद में लिखने का कारण भी बता चुके हैं ताकि कथा में प्रवाह बना रहे, उसकी जो गति है भंग ना हो। तो जब एक विषय चल रहा है, कोई एक विषय चल रहा है, तो उसको एक ही छंद में जब हम पढ़ते हैं तो उसमें गति, उसकी रोचकता, उसका प्रवाह बना रहता है और जो लेखक है, कवि है, वो रस की अभिव्यंजना में, रस की प्रतीति कराने में सफल हो जाता है। इसके साथ ही यहाँ पर काम दहन की जो पौराणिक कथा है उस ओर हमें संकेत मिलता है, जिसके संबंध में आप जब का कालिदास का कुमार संभव पढ़ेंगे तो वहाँ पे स्पष्ट हो जाएगा। प्रसंग आप सबको पता होगा कि जब देवासुर संग्राम हुआ और देवता हार गए थे, तब उनको ये कहा गया कि यदि शिव का औरस पुत्र होगा और वो देवताओं की सेना का प्रतिनिधित्व करेगा तो उनको विजय प्राप्त होगी। और क्योंकि शिव उस समय समाधि में लीन थे, तपस्या में लीन थे, तो उनकी इस तपस्या को भंग करने के लिए रति और काम ने वहाँ नृत्य प्रारंभ किया। पार्वती उस समय शंकर को प्राप्त करने के लिए तपस्या कर रही थी। उनकी सहायता से शिव काम ने उनके पीछे से बाण चलाया और जब भगवान शंकर को इस बात का ज्ञान हुआ कि उनकी तपस्या भंग करने के लिए इस प्रकार का सारा प्रपंच रचा गया है, तो उन्होंने काम को भस्म कर दिया। और काम के भस्म होने के पश्चात रति का विलाप जो है वो अत्यंत प्रसिद्ध है काव्य जगत में। और तब शंकर ने उसको पुनः ये वर दिया कि भले उसका जो अनंग नाम, जो अंग रहित प्रसिद्ध हुआ, कि अनंग रहते हुए भी उसका प्रभाव संसार पर बना रहेगा। यहाँ पर कवि बिल्कुल दूसरी कल्पना कर रहा है कि मानो अज के रूप में उन्होंने उसका शरीर भी उस रति को वापस कर दिया। तो यहाँ पे जो सौंदर्य की प्रतिमूर्ति माना जाता है काम, उस रूप में यहाँ पर अज को प्रस्तुत किया है। वैदर्भ निर्दिष्टम असौ कुमारा क्लृप्तेन सोपान पथेन मंचम शिला विभंगै मृगराजशावस्तुंगम नगोत्संगम एवारुह आरुरोह। यहाँ पर बताते हैं कि किस प्रकार से अज के अंदर जो एक आत्मविश्वास है, उनकी जो गति है, उनकी जो चाल है, उसमें जो विश्वास है, ऐसा लगता मानो सिंह शावक वहाँ पर गति कर रहा हो। उसमें किसी भी प्रकार की हिचक नहीं है। उन राजाओं के मध्य में जो पहले से वहाँ विद्यमान है, अज सबसे बाद में आए हैं, लेकिन उनका जो विश्वास है, आत्मविश्वास है, वो उनके चेहरे से परिलक्षित हो रहा है, उनकी चाल में परिलक्षित हो रहा है। तो कह रहे हैं वैदर्भ निर्दिष्टम असौ कुमारा क्लृप्तेन सोपान पथेन मंचम शिला विभंगै मृगराज शावस्तुंगम नगोत्संगम इवारुरोह। वैदर्भ निर्दिष्टम असौ कुमारा, असौ कुमारा वो महाराज अज, राजकुमार अज, क्योंकि विवाह के लिए आए हैं। वैदर्भ निर्दिष्टम, वैदर्भ अर्थात विदर्भ राजकुमारों के द्वारा, विदर्भ देश में जो उनके के व्यक्तियों के द्वारा बताए हुए, उनके द्वारा निर्दिष्ट क्लिप्तेन सोपान पथेन, जो वहाँ पर बना हुआ था, उस सोपान पथ पर, सोपान माने सीढ़ी तो उस सोपान पथ पर चढ़ते हुए मंच पर उसी प्रकार से चढ़ के जैसे शिला विभंगे मृगराज शावस, कि जिस प्रकार से मृगराज शावक, सिंह का बालक, सिंह शिशु, शिला विभंगई छोटे छोटे चट्टानों पर, है ना, जैसे एक के ऊपर एक चढ़ना है तो उन चट्टानों के ऊपर पैर रखता हुआ नगोत्संगम, नग अर्थात पर्वत के जो उत्तुंग शिखर है उस पर चढ़ जाता है, उसकी चोटी पर चढ़ जाता है, उसी प्रकार से वो रज भी जो मंच पर जो सोपान पथ सीढ़ियों के का जो मार्ग बनाया गया था मंच पर चढ़ने के लिए, उस पर पूर्ण विश्वास के साथ चलता हुआ वहाँ पर चला गया। तो यहाँ पर उसकी गति के हम देख सकते हैं कि किस प्रकार से वो उन राजाओं के मध्य में सुशोभित होता है, किस प्रकार से, सिंह शावक के समान। परार्घ्यवर्णास्तरणोपन्नम आसेदिवान रत्नवदासनम सा भूयिष्ठम आसीद उपमेय कांति मयूर पृष्ठाश्रयिणा गुहेन। अब यहाँ पर फिर वो उसकी किससे तुलना कर रहे हैं? कार्तिक से। अभी तो उन्होंने किसके समान कहा? काम के समान। अब कह रहे हैं परार्घ्य वर्णास्तरणोपन्नम, परार्घ्य जो अत्यंत बहुमूल्य है, ऐसे रंग बिरंगे वर्णा अर्थात रंग बिरंगे विभिन्न रंगों वाले आस्तरण, आस्तरण यानी कि जो चादर है जो उसके ऊपर बिछे हुए हैं, तो ऐसे मंच बना हुआ है, मंच पर चादरें बिछी हुई है, कैसी है? रंग बिरंगी है, तो जो अत्यंत बहुमूल्यवान है, ऐसे रंग बिरंगे सुंदर वस्त्र जिस पर बिछे हुए हैं, और रत्नवद आसनम जिस पर अनेक रत्न लगे हुए हैं, ऐसे आसे दीवान सह, ऐसे सिंहासन पर आसे दीवान बैठा हुआ वहाँ पर स्थित वो अज ऐसा प्रतीत हो रहा था मानो मयूर पृष्ठाश्रयिणा, मयूर पृष्ठ का आश्रय लेकर बैठे हुए गुहेन उपमेय कांति आसित, गुह के समान, गुह अर्थात कार्तिकेय जो कैसे हैं, उनसे तुलना करने के योग्य हैं, अर्थात उनकी जो उपमा किससे की जा सकती है? कार्तिकेय से की जा सकती है। तो उस मयूर पृष्ठ पर आसन लगाए हुए तुलना करने के योग्य उपमेय है, उपमा के योग्य हैं, तो उनसे जिसकी समानता की जा सकती है, ऐसी अत्यधिक शोभा से युक्त कुमार कार्तिक के समान प्रतीत हो रहे थे। यहाँ पर उनके लिए कुमार शब्द का प्रयोग किया गया। कुमार शब्द जो है वो कार्तिकेय के लिए भी प्रयोग होता है, क्योंकि कार्तिकेय में भी बाल, जो बाल्यावस्था है, कुमार शब्द से जो प्रतिध्वनित हो रही है, यहाँ पर अज के भी अभी युवा हैं, युवावस्था में प्रवेश ही किया है, इसलिए उनको कार्तिकेय के समान बताया जा रहा है। उपमेय कांति यस सा उपमेय कांति, अर्थात जिसकी शोभा दूसरे से तुलना करने के योग्य होती है उसको हम उपमेय कांति कहते हैं। तो वो जब सिंहासन पर जो बैठे हुए हैं, कैसे है? मयूर पृष्ठ का आश्रय लेकर विराजमान कार्तिकेय के समान शोभायमान हो रहे हैं। तो स्पष्ट है यहाँ पर उपमा अलंकार है। तासु श्रिया राज परंपरासु प्रभा विशेषो दय दुर्निरीक्षा सहस्रधात्मा व्यरुचत विभक्ता पयोमुचां पंक्ति पंक्तिषु विद्युतेव। तासु श्रिया राज परंपरासु प्रभा विशेषोदय दुर्निरीक्षया सहस्रधात्मा व्यरुचत विभक्ता पयोमुचां पंक्तिषु विद्युतेव। तासु राज परंपरासु, उन राजाओं की परंपरा में, परंपरा शब्द से तात्पर्य यहाँ पर पंक्ति से कि वहाँ पर राजा जो बैठे हुए हैं अपने अपने स्थानों पर, तो ऐसा लग रहा मानो एक पंक्ति सी बन गई। तो उस राज परंपरा में अर्थात जो भी है वहाँ पे एक से एक तो पंक्ति से हम तात्पर्य लेते हैं और एक राज परंपरा से कि वो सभी राजा बैठे हुए हैं। तो उन राजाओं की पंक्ति में श्रिया लक्ष्मी के द्वारा पयोमुचाम पंक्तिषु, पयोमुच कहते हैं बादल को, पैसाम मुंच अर्थात जो पैसाम अर्थात जल वर्षा करने वाले हैं, जल छोड़ने वाले हैं, तो वो बादलों के लिए आता है। तो जिस प्रकार से मेघ पंक्ति में विद्युत जो बिजली चमकती है तो उसमें अपनी उन जल से परिपूर्ण बादलों में उसकी जो छवि है, जो उसका प्रतिबिंबन है, वो सहस्र प्रकार से प्रकट हो जाता है। उसी प्रकार से उन राजाओं की पंक्ति में, उन राजाओं के समूह में लक्ष्मी ने अपने को विभक्त करके कैसे सहस्रधा अनेकों प्रकार से विभक्त करके प्रभा विशेषोदय दुर्निरीक्ष्या आत्मा व्यरुचत, कि प्रभा विशेष का उदय होने के कारण दुर्निरीक्षा जो कठिनता से देखे जाने के योग्य है, ऐसे उनमें वो उसने अपने को अलग अलग करके विभक्त अपनी शोभा को प्रकट कर दिया। तो यहाँ पर जो से बिजली कौनती है तो पूरे बादल में चमक उसके अलग अलग हिस्सों में प्रकट हो जाती है। उसी प्रकार से लक्ष्मी ने यहाँ पर उस सभा में उपस्थित राजाओं में अपनी कांति को अनेकों प्रकार से प्रकट कर दिया।
तो यहाँ पर जो लक्ष्मी है वो विद्युत के समान है, उसकी जो चमक है, आभा है, वो सब में कहीं ना कहीं उसका प्रभाव दिखाई पड़ रहा है। इसलिए वो क्या कह रहे हैं उसको कि विशेष उदय वाले, जिसके विशेष रूप से उदय हो रहा है श्री का, ऐसे उस राजाओं में उसने अपने को प्रकट कर दिया। तेषां महार्सन महार आसन संस्थितानाम उदार नेपथ्यभृतां समध्ये राजधाम्ना रघुसूनुरेव कल्पद्रुमाणाम इव पारिजातः। तेषां महार आसन संस्थितानाम, महा और अर्ह दोनों शब्दों का यहाँ पे प्रयोग किया गया। तो क्या महार, तो जो अत्यधिक मूल्यवान है, महत्व से तात्पर्य क्या है, मूल्यवान, जिसका मूल्य अत्यधिक है। अर्ह माने योग्य है, श्रेष्ठ है। तो जो अत्यंत मूल्यवान है, श्रेष्ठ है, ऐसे आसन संस्थितानाम, ऐसे सिंहासन पर बैठे हुए, उदार नेपथ्य वृताम समध्य, वहाँ पे उदार नेपथ्य वृताम समध्य, जो अत्यंत, जिनका नेपथ्य विधान कैसा है, अत्यंत उत्कृष्ट कोटि का है, जिन्होंने अच्छी वेशभूषा धारण कर रखी हुई है। तो ऐसे जिन्होंने उज्जवल और स्वच्छ सुंदर वस्त्रों को धारण कर रखा है, उन सभी राजाओं के तेषां मध्य, उन सभी राजाओं के बीच में वो आज कैसे विराजमान हुए, कल्पद्रुमाणाम पारिजाता एव, जिस प्रकार से सभी कल्प वृक्षों के बीच में पारिजात वृक्ष सुशोभित होता है, उसी प्रकार से उन सभी राजाओं के मध्य में रघु सूनु, रघु के पुत्र वो अज धामना अपने तेज से सुशोभित हुए। कैसे राजा हैं? तेषां महारासन संस्थितानाम, अत्यधिक मूल्यवान और श्रेष्ठ आसनों पर उपस्थित या विराजमान उत्कृष्ट नेपथ्य विधान वाले उन राजाओं के मध्य में वो रघुसूनु, वो महाराज अज अपने तेज से उसी प्रकार से सुशोभित हुए जिस प्रकार से कल्पद्रुमाणाम पारिजाता, कल्प वृक्षों के मध्य में द्रुमाणाम, उनके मध्य में पारिजात वृक्ष सुशोभित होता है। तो यहाँ पर जो अज की शोभा है उन सबसे पृथक है, जिसके कारण वो अपना वैशिष्ट्य यहाँ पर प्रकट कर रहे हैं या उनके द्वारा उस विशेष तेज को धारण किया जा रहा है।
नेत्र वज्रा पौरजनस्य तस्मिन् विहाय सर्वान् नृपतीन् निपेतु मदोत्कटे रेचित पुष्पवृक्षा गंधद्वीपे वन्य इव द्विरेफा। अब यहाँ पर कह रहे हैं कि नेत्र व्रजा पौरजनस्य तस्मिन् सर्वान् विहाय सर्वान् नृपतीन् निपेतु मदोत्कटे रेचित पुष्पवृक्षा गंधद्वीपे वन्य इव द्विरेफा। पौरजनस्य, पौरजन अर्थात पुर में निवास करने वाले, पुर के जो जन है वो पौरजन अर्थात जो नगर के निवासी हैं, जो वहाँ के नागरिक हैं। नेत्र व्रजा, उनके नेत्र समूह जो हैं वो किससे हैं? सर्वान नृपतीन विहाय, वो समस्त राजाओं को छोड़कर मदोत्कटे रेचित पुष्प वृक्षा गंधद्वीपे, मदोत्कटे अत्यंत उत्कट, जिनका मज्जल निरंतर प्रवाहित हो रहा है, ऐसे वन्य गंधद्वीपे वन में निवास करने वाले हाथी के समान। गंधद्वीपे, द्वीप माने हाथी, तो जिसका मज्जल प्रवाहित होने रहा है, ऐसे मज्जल प्रवाहित होने वाले हाथी के ऊपर रेचित पुष्प वृक्षा, हाथी के ऊपर फूलों से जो खिला हुआ है, ऐसे रेचित पुष्प वृक्षा, ऐसे अपने उसके ऊपर अपने पुष्प के को छोड़ते हुए फूलों से खिला हुआ है जो ऐसे वृक्षों वाले दुरेफा एवं हाथी के समान तस्मिन निपेतु, उस पर जाकर टिक गई। यहाँ पे निपेतु से तात्पर्य है कि उसके ऊपर लग गई, अर्थात जो नगरवासियों के नेत्र थे वो अन्य राजाओं को छोड़कर एकमात्र अज के ऊपर ही टिक गए। किस प्रकार से टिक गए? जिस प्रकार से जो भ्रमर समूह होते, द्विरेफा माने भ्रमर, तो जिस प्रकार से द्विरेफ अर्थात भ्रमर समूह फूलों से जो खिले हुए हैं ऐसे सुगंधित वृक्षों को छोड़कर मज्जल प्रवाहित होने वाले हाथियों पर जाकर चिपक जाते हैं, उन पर जा बैठते हैं, उसी प्रकार से पुरवासियों के नेत्र समूह भी उस अज पर जाकर टिक गए या उससे बंध गए। तो यहाँ पर नेत्र किसके समान है? भ्रमर के समान है। सभी ने जो नगर के निवासी हैं जो वहाँ पर उपस्थित हैं, तो वो समूह हो गया, तो वो भ्रमर समूह के समान किस पर जाकर लग गए? महाराज अज के सौंदर्य पे उनकी ओर इस प्रकार से आकर्षित हुए कि अन्य राजाओं को छोड़ दिया। तो भ्रमर जिस प्रकार हाथियों के मज्जल से अत्यंत आकर्षित होकर के अन्य सुगंधित पुष्प वाले वृक्षों का परित्याग करके उन हाथियों पर उत्कृष्ट कोटि के जो हाथी हैं, उन पर जाकर बैठ जाता है और वहाँ विचरण करने लगता है। उसी प्रकार से नगर निवासियों के नेत्र भी अज पर जाकर के टकटकी बंद गई या उस पर जाकर स्थिर हो गए। तो उन राजाओं के जो वहाँ पे उपस्थित थे पहले से उनके बीच में केवल अज ही जो है वो अपने वैशिष्ट्य के कारण आकर्षण का केंद्र बने हुए हैं। तो जिस प्रकार से उन भ्रमरों को देखा जाए कि वो जाके हाथियों के गंड स्थल पर जाकर के मंडराते रहते हैं, उसका जो मज्जल है उसको पीने के लिए उत्सुक रहते हैं, उसी प्रकार से उनके जो नेत्र हैं वो अज के सौंदर्य का पान करने के लिए अत्यंत उत्सुक हो रहे हैं और उन पर ही जाकर निवास कर रहे हैं या उन पर जाकर बंध गए हैं, दृष्टि उनके ऊपर बंध गई है। अत स्तुते बंदिभि अन्वयज्ञै सोमार्कवंशे नरदेवलोके संचारिते चा गुरु सारयोनौ धूपे समुत्सर्पति वैजयंती। अब यहाँ पे कह रहे हैं कि जब वो सारे राजा सभा में उपस्थित हो गए उस स्वयंवर सभा में तो उसके पश्चात उनकी प्रशंसा में या उनके परिचय देने के लिए जो वहाँ के चारण जन हैं, उनके द्वारा उनका प्रशस्ति गान किया जा रहा है, उनकी परंपरा को किस वंश परंपरा में है उसका वहाँ पे परिचय दिया जा रहा है। कहते अत स्तुते बंदिभि अन्वयज्ञ इसके पश्चात अन्वय अन्वय माने वंश। तो उन जो राजा जिस राजकुल से संबंध रखते हैं तो इसका वंश का जिनको ज्ञान है तो वो क्या हुए? ज्ञाता। तो अन्वय अन्वय गई तो उन अन्वयज्ञों के द्वारा उन राजकुलों के बारे में जानकारी रखने वाले बंदिभ भी उन चारण भाटों के द्वारा भली प्रकार से उनका गुणगान कर लेने पर सोमार्क वंशे नरदेव लोके सूर्य और चंद्रवंश में उत्पन्न होने वाले राजाओं का स्तुते सती उनका प्रशस्ति ज्ञान कर लेने पर संचारिते अगुरु सार योनौ धूपे वैजयंती की जहाँ पर धूप, जो धूप बत्ती जल रही अगरबत्ती की सुगंध है तो उसके धुएँ से उस संपूर्ण सभागृह के आच्छादित तो हो जाने पर वहाँ पर जो उनको आकर्षित करने के लिए जिस प्रकार की व्यवस्था की गई है तो उस अगरू के धुएँ के ऊपर हो जाने पर, अर्थात ऊर्ध्वगामी हो जाने पर ये इसके बाद यहाँ पर आगे के श्लोकों से इसका अन्वय है कि वहाँ पे आता है कि उस मंच मार्ग से आती हुई इंदुमती को देखा या इंदुमती ने वहाँ पर प्रवेश किया। तो कैसी सभा में प्रवेश किया उसको यहाँ पे बताया गया है कि वहाँ पर पहले तो उन चारण भाटों के द्वारा वहाँ पे उपस्थित राजाओं का परिचय दिया गया और उनके इस द्वारा स्तुति कर लिए जाने पर जब परिचय हो गया, एक एक करके परिचय दिया, तो उनका परिचय हो जाने पर वहाँ पर जहाँ अगरबत्ती का धुआँ प्रसरित हो रहा है, व्याप्त हो रहा है और हल्का होकर ऊपर उठ रहा है, ऐसे उस सभा प्रांगण में इंदुमती ने प्रवेश किया या वहाँ से आई। पुरोपकंठोप कंठोपवनाश्रयाणां कलापीनाम् उद्यत नृत्य हेतौ प्रथमात शंखे परितो दिगन्तास्तूर्यस्वने मूर्छति मंगलार्थे। पुरोपकंठोपवनाश्रयाणाम, अब वो कह रहे हैं कि पुर उपकंठ, राजधानी के जो रूप है उसके नगर के बिल्कुल निकट बने हुए जो आश्रयाणाम, उनका आश्रय लेने वाले जो वहाँ पे बाग बगीचे बने हुए हैं, तो उन बगीचों में रहने वाले, वहाँ निवास करने वाले कलापी नाम उद्धत नृत्य हेतु, उन कलापी नाम, कलापी कहते हैं मोर को, तो उन रंग बिरंगे मयूरों के द्वारा उद्धत नृत्य हेतु अर्थात उछल उछल कर नाचने के कारण प्रदमात शंखे परितो दिगंतास्तूर्यस्वने मूर्छति मंगलार्थे। और मेघ की जो गर्जना होती है उस मेघ गर्जना के व्याप्त हो जाने पर और शंख का जोर जोर से बजाए जाने पर उस शंख की आवाज़ के दसों दिशाओं में दिगंत व्याप्त अर्थात दिगंतान स्तूर स्वने अर्थात उस ध्वनि के, उस शंखनाद के दसों दिशाओं में व्याप्त हो जाने पर दिग अंतान, यहाँ पे संधि आपने फर्स्ट ईयर में पढ़ रखी है, देख करके बताइएगा कौन सी है। दिगंतान तूर स्वने, उस तूर यानी कि जो उसका स्वर है, जो उसका तुमुल नाद है, उस नाद के सब और भली प्रकार से मंगलार्थे, कैसा नाद है? मंगलार्थे, मंगल के लिए किया जाने वाला जो शंखनाद है उसके दसों दिशाओं में व्याप्त हो जाने पर। तो कैसे? पुरोपकंठोपवनाश्रयाणाम, राजधानी के निकट स्थित बगीचों में का आश्रय लेने वाले कलापी नाम उद्दत नृत्य हेतु, कलापी नाम अर्थात मयूरों के, जो वहाँ के मयूर हैं उनके उछल उछल कर उद्दत नृत्य, उनके उद्दत नृत्य का जो कारण है, ऐसे प्रदमात शंखे परितो चारों ओर शंख की तुमुल ध्वनि ज़ोर ज़ोर से बजाए जाने के कारण और उनके जो नाचने का कारण है कि जब मेघ गरजते हैं तो मयूर जो है वो नृत्य करता है। तो जब शंखनाद हो रहा है तो ऐसा लग रहा है मानो मेघ गर्जन कर रहे हैं और उस कारण से मोर वहाँ पर नृत्य करना प्रारंभ कर देते हैं। तो ऐसे तुमुल शंखनाद के चारों ओर दसों दिशाओं में व्याप्त हो जाने पर, किस लिए व्याप्त हो जाने पर? मंगलार्थे, मंगलार्थक किए गए। मंगलार्थक मांगलिक कर्म के अवसर पर किए जाने वाले उस शंखनाद के सर्वत्र व्याप्त हो जाने पर। अब इसके बाद फिर आगे के श्लोक से इसका अन्वय होगा कि उस राजकन्या इंदुमती ने मंचों के बीच में बने हुए राजमार्ग से प्रवेश किया। अर्थात यहाँ पर यह स्पष्ट है कि जब स्वयंवर का आयोजन किया है और उस कार्य का प्रारंभ किया जाना है तो वहाँ पर शंख ध्वनि की जाती है कि जिससे मांग, एक मांगलिक वातावरण उत्पन्न हो शंख की आवाज़ से। तो जब इंदुमती वहाँ पर आ रही है तो उससे मौके पर मेघ की गर्जना तो स्वाभाविक रूप से हो गई, प्रकृति ने मानो उसकी अपनी सहमति दे दी और उस मेघ गर्जना के कारण जो मयूर है वहाँ पर वो नृत्य करने लगे। जो वहाँ का निकटवर्ती उद्यान है उसमें वो नृत्य करने लगे और उसमें अवसर पर जब शंख की ध्वनि की गई तो उस शंख की ध्वनि के ऐसा लगा मानो दसों दिशाओं में व्याप्त हो गई है। और ऐसे वातावरण में, ऐसे समय पर इंदुमती ने वहाँ पर प्रवेश किया। यहाँ पे उपकंठ का अर्थ है समीप, पुरोपकंठ, पुरो, पुर माने पुर नगर, पुरस्य उपकंठम समीपमेव उपवनानि, जो उसके उपवन है वो हुआ पुरोपकंठ। अब कहते हैं मनुष्यबाह्यम चतुरस्रयानम अध्यास्य कन्या परिवार शोभी विवेश मंचांतर राजमार्गम पतिम वराक्लिप्त विवाह वेशा। अब यहाँ पर कहते हैं विवेश, प्रवेश किया। किसने प्रवेश किया? पतिम वरा, पति का वरण करने वाली, अर्थात जो भावी पति का पतिम वरा कहते हैं, जो अपने पति का स्वयं वरण करे, तो स्वयंवर इसीलिए कहा गया। तो भावी पति का वरण करने वाली या वो स्वयंवरा क्लिप्त विवाह वेशा, जिसने विवाह का वेश धारण कर रखा है।
उस कन्या अर्थात इंदुमती ने मनुष्यवाह्यम मनुष्य अर्थात मनुष्यों के द्वारा वहन की जाने योग्य परिवार शोभी अपने परिवारजनों से जो उसके साथ सखी सहेलियाँ संबंधी जो पूरा समूह है उसके साथ चल रहा है, उसके द्वारा शोभायमान सुशोभित होने वाली चतुरस्र यानम चतुरस्र यान चार कोणों वाली यान पर अध्यास बैठकर या उस पर आरूढ़ होकर मंचांतर राजमार्गम विवेश, मंचों के मध्य में निर्मित राजमार्ग से विवेश प्रविष्ट हुई। तो यहाँ पे जो इंदुमती का प्रवेश हो ऐसा लग, कैसे हो रहा है? पालकी में चढ़ कर के आई है, चार कोनों वाले यान पर चढ़ करके आई है, जिसे मनुष्य बाह्यम जो मनुष्यों के द्वारा वहन किया जा रहा है, जिसे हम सामान्यतः पालकी कहते हैं, उसमें अध्यास बैठकर परिवार शोभी अपने जो उसके साथी हैं उनके द्वारा सुशोभित होती हुई मंचांतर राज कैसी है वो पतिमवरा है, स्वयंवर करने के लिए उपस्थित हुई है। क्लिप्त विवाह वेशा, उसने विवाह की वेशभूषा धारण कर रखी है। ऐसे उस सभागृह में उन मंच के मध्य में बने हुए मार्ग से विवेश प्रवेश किया।